नाहन कुमारहट्टी नेशनल हाईवे पर बोहली में लगातार वाहनों की अत्यधिक स्पीड के चलते आए दिन कोई न कोई हादसा होता रहता है। बोहली गांव एनएच के बिल्कुल साथ में बसा है तथा प्राथमिक पाठशाला एवं उच्च विद्यालय भी सड़क के किनारे स्थित है। वाहनों की ज्यादा स्पीड होने के चलते यहां हादसों का डर बना रहता है। चालक 80 से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यहां से अपने वाहनों को ले जाते हैं। ग्रामीणों ने एनएच विभाग को यहां स्पीड ब्रेकर लगाने के लिए आग्रह भी किया है, परंतु अभी तक कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई है।
नमस्कार, मेरा नाम अभिलाष, मैं बोहली का स्थायी निवासी हूँ। और आज जो हमारे साथ काफ़ी दिनों से हमारे साथ एक समस्या आ रही है कि जब से ये हमारे एनएच का जो रोड का काम हुआ है उसके बाद से जो हमारा ये बोहली का एरिया है बिल्कुल समतल सा एरिया है। यहाँ पर जो कार और बाइक्स की जो लिमिटेड स्पीड है वो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, बट यहाँ लोग 80 से 100 तक की स्पीड पे यहाँ पे जो है गाड़ियाँ लोग भगाते हैं। और जैसे आप देख ही रह सकते हैं कि अभी भी गाड़ियाँ बहुत तेज़ रफ्तार से निकलती है। हमने कई बारी इस मामले में जो है विभाग को, पुलिस डिपार्टमेंट को, सभी को जो है समय समय पर हम इन्हें सूचित करते रहे। और ख़ुद पुलिस डिपार्टमेंट को भी मालूम है कि यहाँ पर कितने हादसे हो चुके हैं, कितनी मौतें हो चुकी हैं। अभी हालांकि अभी 6 महीनों में यहाँ पर 4 से 5 हादसे हो चुके हैं, जिनमें 2 लोगों को अपनी जान भी गंवानी पड़ी। अब मेरा जो विभाग से, जो मेरा NHAI से एक एक्शन साहब से रिक्वेस्ट रहेगा कि यहाँ पर एक मल्टीपल स्पीड ब्रेकर लगाया जाए। आगे सेकेंडरी स्कूल भी है, ये रिहायशी इलाका है, यहाँ पर जो है स्पीड ब्रेकर लगाया जाए। पहले एक स्पीड ब्रेकर की स्ट्रिप लगाई गई थी, प्लास्टिक की एक स्ट्रिप लगाई गई थी, वो कुछ समय तक तो वो चली, लेकिन कुछ समय बाद वो उखड़ गई। लेकिन अब जो है जो पहले जैसा जो मंजर है, जो पहले की तरह जो गाड़ियों की जो स्पीड है वो वैसे ही बरकरार है।
मेरा नाम राजेंद्र सिंह जी, मैं बौली गांव का स्थायी निवासी। हमारी समस्या ये है कि जब से ये रोड एनएच के अंडर गया है और इसमें थोड़ा सा बिल्कुल स्टेट आता है हमारे गांव का जो पूरा एरिया है, यहाँ पे इतनी ज़्यादा समस्या है कि इतने ओवर स्पीड में बाइक्स और गाड़ियाँ आती हैं कि हर रोज़ एक्सीडेंट का खतरा बना रहता है। अभी पिछले शनिवार को मेरे साथ ही एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया है और मेरी बेटी आई और बेटी की बेटी जो है वो बाइक वाले ने बहुत बुरी तरह से जख्मी कर दी है। अभी भी पीजीआई में उपचाराधीन है। तो मेरी सरकार से, प्रशासन से, पीडब्ल्यूडी से ये रिक्वेस्ट है कि भाई यहाँ पे कम से कम 5 जो हैं वो स्पीड ब्रेकर लगने चाहिए यहाँ से लेके और स्कूल तक।
नमस्कार जी, मेरा नाम स्नेहलता ठाकुर है। मैं बौली की स्थायी निवासी हूँ और हमारी रोड को लेकर एक बहुत बड़ी समस्या है कि जब से हमारा रोड एनएच के अंदर आया है और ये ब्रॉड हुआ है, हमारे यहाँ बहुत सारे हर दिन एक्सीडेंट्स होते हैं। और आपको मैं बता नहीं सकती कि हम लोग का रहने का, हमारी खेती, हमारी ज़मीन, हमारे पशु, तो हमें इन्हीं रोडों से होकर गुजरना पड़ता है। यहाँ लगभग हर दूसरे तीसरे दिन इतने भयानक एक्सीडेंट्स होते हैं कि भाई आपको हम बता नहीं सकते। और साथ में हमारे यहाँ थोड़ा आगे जाकर हमारे सीनियर सेकेंडरी स्कूल है, हमारे यहाँ प्राइमरी स्कूल है, तो बच्चे जो है यहीं सड़क से होकर जाते हैं और बहुत बार रास्ते में उनके साथ जो है मिस हैपनिंग्स होती हैं। तो मेरा जो है प्रशासन से यही अनुरोध है कि हमें यहाँ कम से कम 3 स्पीड ब्रेकर चाहिए ताकि हमारे यहाँ पर ट्रैफिक को थोड़ा कंट्रोल किया जा सके। और मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी।
divyahimachaltv के लिए नैना टिक्कर से हेमंत गर्ग की रिपोर्ट।